बच्चों, हम उदाहरण 21 देखेंगे और इसमें हमें गुणा करना है आठ और तेरह का। आठ गुणित तेरह। और इसे हम निकलम विधि से हल करना चाहते हैं। तो निकलम विधि में हमें पहले सबसे आधार ढूंढना पड़ेगा। आप देख रहे हैं कि एक संख्या आठ है और दूसरी संख्या तेरह है और दोनों संख्याएँ दस के पास हैं तो आप कह सकते हैं कि इनका आधार दस है। और विचलन की बात हम करें तो हम पहले संख्याएँ लिख लें। संख्याएँ और दूसरा उनका आधार से विचलन। तो हमारी पहली संख्या है आठ और आप देख रहे हैं कि आठ दस से दो कम है तो हम कह सकते हैं कि इसका विचलन ऋण दो के बराबर है। दूसरी संख्या हमारी तेरह है और दस से इसका विचलन धन तीन के बराबर होगा। और जब हम इनका गुणा करेंगे तो आप देखिएगा, हमें दो हिस्से मिलेंगे, दायां हिस्सा और बायां हिस्सा, दाहिना भाग और बायां भाग। तो जो दाहिना भाग होगा वो इन दोनों का गुणा होगा। तो आप देख रहे हैं एक संख्या ऋण दो है और दूसरी संख्या धन तीन है। इनका गुणा करने पर हमको छः मिलेगा, जो ऋणात्मक होगा। और बाएँ हिस्से को प्राप्त करने के लिए आप किसी एक संख्या में दूसरी संख्या के विचलन को जोड़ेंगे तो आप आठ और तीन को जोड़ें तो आपको आठ और तीन को जोड़ने पर ग्यारह मिलेगा। दूसरा तरीका ये भी हो सकता है कि दूसरी संख्या और पहली संख्या के विचलन को आप जोड़ लें तो आपको मिलेगा तेरह धन ऋण दो, ये भी आपको ग्यारह मिलेगा। इस तरह से भी आप बाएँ हिस्से को प्राप्त कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं कि आपको दो तरीके से ग्यारह मिल रहा है। एक और भी तरीका है जो आप जानते हैं कि हम आधार लें और इसमें दोनों विचलनों को शामिल कर लें। तो पहला विचलन ऋण दो है और दूसरा विचलन धन तीन है। दस और तीन तेरह, तेरह में से दो गए ग्यारह। इस तरह से आप बाएँ हिस्से को प्राप्त कर सकते हैं। ये आपको मिल रहा है ग्यारह के बराबर। लेकिन यहाँ जो आपके पास छः है वो ऋणात्मक है, जो बताता है कि इस पूरी संख्या में से आपको छः घटाना पड़ेगा। तो आप देख रहे हैं इकाई में ऋण छः है और दहाई में एक है, सैकड़े में एक है, यानी आपके पास जो मूल संख्या है वो 110 के बराबर है और इसमें से आपको इस छः को घटाना होगा तो आपको मिलेगा 104। तो आपका जो परिणाम हुआ गुणनफल वो हुआ 104 और ये बराबर हुआ 8 और 13 के गुणनफल के। तो इस तरह से आप निकलम विधि का उपयोग करके दो संख्याओं का गुणा कर रहे हैं जिनका आधार एक ही है और यहाँ पर उसका आधार आप देख रहे हैं 10 था और 10 का उपयोग करके हमने विचलन प्राप्त किया और फिर इस तरीके से हम गुणनफल को प्राप्त कर रहे हैं।